नमस्कार दोस्तों, ज्ञान सागर चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, लास्ट वीडियोस में हमने कोडिंग डिकोडिंग के सभी टाइप्स कर लिए हैं। इस वीडियो में हम कोडिंग डिकोडिंग से किस किस टाइप से और क्वेश्चन बन सकते हैं, किस किस तरीके से क्वेश्चन बनाए जा सकते हैं, वो आज हम डिस्कस करेंगे। इस वीडियो में केवल हम क्वेश्चन ही क्वेश्चन देखेंगे कि क्वेश्चन किस किस तरीके से कोडिंग डिकोडिंग से बनाए जा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो आज हम केवल कोडिंग डिकोडिंग के जो क्वेश्चंस होते हैं वो किस किस तरीके से एग्जाम्स में आ सकते हैं ये हम जानेंगे, ये हम देखेंगे। तो यहाँ पे मैंने कुछ क्वेश्चंस लिए हैं अलग-अलग बुक्स से, और ये क्वेश्चंस ऐसे हैं जो कि एग्जाम्स में आए हुए हैं। तो चलिए दोस्तों, पहला क्वेश्चन मैं यहाँ पे करवा रहा हूं। पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखिए जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो क्या कह रहा है। पहला क्वेश्चन कह रहा है किसी कूट भाषा में, पहला क्वेश्चन ये कह रहा है किसी कूट भाषा में जी आई वी ई गिव को वी आई ई जी के रूप में लिखा जाता है। किसी कूट भाषा में गिव को यह लिख दिया जाता है और ओवर को E V E sorry E V R O लिखा जाता है। अब कह रहा है उसी कूट भाषा में डिस्क को क्या लिखा जाएगा। तो बताइए दोस्तों ये कैसे होगा। आप इसको सॉल्व करिए और इसका जो उत्तर है उसे कमेंट बॉक्स में बताइए। अब मैं बताता हूं कि ये कैसे होगा, इसने क्या किया है इसमें। देखिए इसने लिखा है गिव को वी आई ई जी, ओवर को ओ वी ई आर, इसको लिखा है इसने ई वी आर ओ। तो इसने क्या किया है कि यहां पे जी आई वी ई में जो लिखा है उसको ये जो बीच वाले लेटर हैं इसमें तीसरे वाले को इसने लिया है पहले नंबर पे और दूसरा वाला है उसने लिया है इसको सेकंड नंबर पे, लास्ट का है उसे ले लिया थर्ड नंबर पे और जो पहला है उसे कर दिया है लास्ट पे। मतलब तीसरा पहले नंबर पे, दूसरा दूसरे नंबर पे और लास्ट का जो है वो इसने तीसरे नंबर पे लिया है और यहां पे फर्स्ट पे जो है वो क्या कर दिया है इसने लास्ट में कर दिया है। ऐसे ही यहां पे वी ई ये जो है बीच वाले, इसने क्या किया है, इनके स्थान बदल दिए हैं, तो इसने लिख दिया है ई वी और ओ आर यहां पे ऐसे लिखे हैं तो आर को पहले लेके ओ को बाद में लिख दिया है। तो यहां पे हम डिस्क को लिखेंगे, क्या लिखेंगे डिस्क को, पहले एस लिया जाएगा तीन नंबर का, उसके बाद दो नंबर का, एस आई लिख गया आई एस का, उसके बाद जो आपका लास्ट का है वो तीसरे नंबर पे आएगा यहां पे के। अब पहले नंबर का जो है वो आपका इसमें आ जाएगा लास्ट पे, इस तरीके से। तो यहां पे हम डिस्क को एस आई के डी लिख सकते हैं। तो ये क्वेश्चन आपका इस तरीके से होगा। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। दूसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है, यहां पे जो दूसरा क्वेश्चन है वो क्या कह रहा है, ये कह रहा है यदि विक्ट्री को Y L F W R U B लिखा जाता है तो सक्सेस को क्या लिखा जाएगा। तो इस तरीके के क्वेश्चंस को हम कैसे करते हैं, इस तरीके के क्वेश्चंस को करने के लिए आपको मैंने बताया था कि इनकी जो नंबरिंग होती है वो हम पहले लिख लेते हैं। जैसे वी आपका किस नंबर पे आता है, वी आता है 22 नंबर पे, आई आता है आपका 9 नंबर पे, सी आता है आपका 3 नंबर पे, टी आता है आपका 20 नंबर पे, ओ आता है आपका 15 पे, आर आता है आपका 18 पे और वाई आता है आपका 25 पे। ऐसे यहां पे देखें हम तो ये आपका आता है 25 नंबर पे।
एल आपका आता है बारह नंबर पे, एफ आता है आपका छह नंबर पे, डब्ल्यू आता है आपका तेईस पे, आर अठारह पे, यू इक्कीस पे और बी आता है दो पे। तो यहां पे देखिए, अब इस दोनों में जब देखेंगे तो क्या हुआ है, बाईस से पच्चीस हो गया है। तो क्या किया है इसने, तीन प्लस कर दिया है इसमें। यहां पे नौ से बारह कर दिया है, तीन से छह कर दिया है, बीस से तेईस कर दिया है, पंद्रह से अठारह कर दिया है और अठारह से इक्कीस कर दिया है और पच्चीस से दो कर दिया है। पच्चीस के बाद छब्बीस, एक और दो, ऐसे होती हैं ये। तो उसी तरीके से हम इसे करेंगे। पहले इसकी नंबरिंग लिख लेते हैं। नंबरिंग लिखिए, एस उन्नीस नंबर पे, यू इक्कीस नंबर पे, सी आता है आपका तीन नंबर पे, ई आता है पांच पे और एस आता है आपका उन्नीस पे। अब इनमें क्या करना है, तीन तीन प्लस करना है। उन्नीस में तीन प्लस करेंगे इक्कीस, और इक्कीस पे आता है आपका यू. ऐसे यहां पे इक्कीस में जब तीन प्लस करेंगे चौबीस, और चौबीस पे आता है आपका एक्स। सी, सी तीन नंबर पे आता है, इसमें जब तीन प्लस करेंगे तो छह, और छह पे आएगा आपका एफ। दो सी है तो दो एफ लिख दिए यहां पे, ठीक है। उसके बाद ई जो है वो पांच नंबर पे है, तो पांच में जब तीन ऐड करेंगे तो कितने हो जाएंगे, आठ। अब आठ नंबर पे क्या आता है आपका एच। यहां पे डबल एस है, उन्नीस है, तीन जोड़ेंगे तो इक्कीस हो जाएगा, तो यहां पे डबल यू हम लिख सकते हैं। तो कैसे, ये इक्कीस पे, चौबीस पे, छह पे, आठ, इक्कीस, इक्कीस। देखिए कैसे हो रहा है ये, उन्नीस से इक्कीस हुआ, इक्कीस से चौबीस हुआ, तीन से छह हुआ, तीन से छह हुआ, पांच से आठ हुआ, उन्नीस से इक्कीस हुआ, और यहां पे भी उन्नीस से इक्कीस हो गया। तो ये क्वेश्चन आपका इस तरीके से होगा। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन है यहां पे, किसी सांकेतिक भाषा में ब्रेन को ब्रेन को किसी सांकेतिक भाषा में यह लिख रहा है M R Z I Y. Brain को इसने M R Z I Y लिख दिया है किसी सांकेतिक भाषा में। अब यह कह रहा है तो राइट को उसी भाषा में कैसे लिखा जाएगा? किसको? राइट को उसी भाषा में कैसे लिखा जाएगा? इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे? चलिए करिए और कमेंट बॉक्स में उत्तर बताइए। यहां पे इसको मैं बता रहा हूं कैसे करेंगे। देखिए, जब आप इसको चेक करेंगे तो क्या दिखेगा इसमें? अगर आपको ऑपोजिट वर्ड याद है, ऑपोजिट लेटर, तो यहां पे जब ध्यान से देखोगे बी, और बी का ऑपोजिट होता है वाई, तो बी का ऑपोजिट इसने क्या किया है, लास्ट में लिख लिया है। आर, आर का ऑपोजिट होता है आई, आई इसने सेकंड लास्ट पे लिख लिया है। उसके बाद आता है ए, ए का जो ऑपोजिट होता है वो होता है जेड, जेड को इसने उसके बाद लिखा है। ऐसे ही आई को आर लिख दिया है और एन को एम लिख दिया है। मतलब इसने स्टार्टिंग यहां से की है और पीछे से इसने ऑपोजिट लिखना शुरू कर दिए हैं। तो यहां पे भी हम क्या करेंगे, वही कर देंगे। क्या करेंगे, या तो आप लास्ट से स्टार्ट करिए और स्टार्टिंग से इसको एंड कर दीजिए, या फिर यहां पे स्टार्टिंग से स्टार्ट करिए और यहां पे लास्ट से लाइए इसको एंड करने के लिए। तो यहां पे हम क्या कर रहे हैं, कुछ भी कर दीजिए। इस जगह पे मैं यहां से स्टार्ट कर रहा हूं एंड से। तो टी का जो विपरीत होता है वो क्या होता है, सबसे पहले आपको यह पता होना चाहिए। तो टी का विपरीत क्या होगा, तो एक तरीका मैंने आपके लिए और बताया था कि पहले आपको विपरीत पता नहीं हो तो उनके लिए क्या करें, दोनों का योग 27 होना चाहिए। लेकिन 27 कब होगा, जब आपको इसका नंबर पता होगा। जैसे इसका नंबर क्या है, इसका नंबर होता है 20। इसका नंबर अगर 20 है तो यहां पे हम क्या जोड़ें कि ये 27 हो जाए, तो यहां पे आपका 7 जोड़ें। जब 7 जोड़ेंगे तो ये 27 हो जाएगा। तो जो हम जोड़ रहे थे 7, इस नंबर पे क्या आता है, इस नंबर पे आता है जी। तो यही आपका इसका क्या होता है, विपरीत होता है। तो यहां पे टी का विपरीत क्या होगा, जी, इस तरीके से। एच का विपरीत क्या होगा, एस। जी का विपरीत क्या होगा, टी। आई का विपरीत क्या होगा, आर, और आर का विपरीत क्या होगा? आई। तो यहाँ पे मैंने क्या किया है, इसका विपरीत यहाँ लिखा है, इसका विपरीत यहाँ, इसका विपरीत यहाँ, इसका विपरीत यहाँ और इसका विपरीत सबसे लास्ट में। तो यहाँ पे मैंने ये क्वेश्चन इस तरीके से किया है। आप इसको यहाँ से भी कर सकते हो, यहाँ से लो, लास्ट से लिखते लाओ, ठीक है। तो ऑपोजिट लेटर वाला जो क्वेश्चन होगा वो इस तरीके से होता है, ठीक है। तो अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है, यदि टेबल को, क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन कह रहा है यदि टेबल को, यदि टेबल को जी जेड वाई ओ वी लिखा जाए तो जूस को क्या लिखा जाएगा? तो जूस को क्या लिखा जाएगा, अब ये पूछ रहा है। तो इसको कैसे करेंगे? इसमें भी क्या है, ऑपोजिट लेटर ही है, ऑपोजिट लेटर ही लिख दिए हैं इसने। जैसे यहाँ पे स्टार्टिंग से ही देख लीजिए, टी का विपरीत जी, ए का विपरीत जेड, बी का विपरीत वाई, एल का विपरीत ओ और ई का विपरीत वी। तो यहाँ पे भी हम क्या करेंगे, इसके विपरीत ही लिख देंगे। इसने स्टार्टिंग से ही लिखना स्टार्ट कर दिए, देखिए। तो जे का विपरीत क्या होगा, जे का विपरीत आपको यहाँ पे लिखना है। तो जे का विपरीत होता है आपका क्यू। यू का विपरीत क्या होता है, यू का विपरीत होता है आपका एफ। आई का विपरीत क्या होता है, आई का विपरीत होता है आपका आर. सी का विपरीत क्या होता है, सी का विपरीत होता है आपका एक्स और ई का विपरीत होता है आपका वी। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि कोडिंग को हम Q F R X V लिख सकते हैं। तो ये भी क्वेश्चन आपका हो गया है। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, उससे पहले मैं इसे मिटा देता हूँ। चलिए अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगला जो क्वेश्चन है वो कह रहा है यदि डब्ल्यू जेड बी कोड है डे का, क्वेश्चन कह रहा है कि डब्ल्यू जेड बी किसका कोड है, डी ए वाई का, तो मंडे का कोड क्या होगा, किसका कोड, मंडे का कोड क्या होगा? करिए इस क्वेश्चन को कैसे होगा फिर मैं बताता हूं। देखिए इस क्वेश्चन में क्या किया है, इस क्वेश्चन को जब आप देखोगे तो यहां पे B का विपरीत Y होता है और Y का विपरीत B होता है, Z का विपरीत A होता है, A का विपरीत Z होता है, W का विपरीत D होता है और D का विपरीत W होता है। तो इसने भी क्या किया है, विपरीत लेटर ही लिख दिए हैं। तो इस वाले में भी हम क्या करेंगे, विपरीत लेटर ही लिख देंगे। चलिए विपरीत लेटर लिखना स्टार्ट करते हैं। M का विपरीत क्या होगा? M का विपरीत होता है आपका N। O का विपरीत क्या होगा? O का विपरीत होता है आपका L। N का विपरीत होगा आपका M, D का विपरीत होगा आपका W और A का विपरीत होगा आपका Z और B का विपरीत होगा आपका Y। तो मंडे का जो लेटर लिखा जाएगा, वो शब्द लिखा जाएगा, वो लिखा जाएगा आपका N L M W Z Y। तो हम कह सकते हैं कि अगर किसी कोड भाषा में डब्ल्यू जेड बी को डे लिखा जाता है तो मंडे को हम N L M W Z Y लिख सकते हैं। अब बात करते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? अगला क्वेश्चन कह रहा है किसी कूट भाषा में, क्वेश्चन है किसी कूट भाषा में I N S T E A D को H M R U F B E तथा P H R A S E D को O G Q B T F E लिखा जाता है। तो ये कह रहा है कि डबल्स को क्या लिखा जाएगा? ये कह रहा है D O U B L E S, duals को क्या लिखा जाएगा। देखिए इसमें इसने क्या किया है वो आपको देखना है। इस तरीके के क्वेश्चंस में मैंने पहले भी बताया है, फिर भी बता रहा हूं कि आपको ऐसे क्वेश्चंस में पहले इनकी नंबरिंग लिख लेनी है। आई किस नंबर पे आता है? 9 पे। एन आता है 14 पे, एस आता है 19 पे, टी आता है 20 पे, ई आता है 5 पे, ए आता है पहले पे, डी आता है चौथे पे। यहां पे लिखिए आठ आता, एच आता है 8 पे, एम आता है आपका 13 पे, आर आता है आपका 18 पे, यू आता है 21 पे, एफ आता है 6 पे, बी आता है 2 पे और ई आता है 5 पे। तो जो इसने रूल्स यहां फॉलो किया है वही इसने यहां भी फॉलो किया होगा और वही रूल हमें यहां फॉलो करना है। तो यहां पे देख लें हम, यहां पे इसने क्या किया है, 9 से 8 कर दिया, मतलब इसने क्या किया है, एक कम कर दिया है, कम कर दिया है। अब यहां पे 14 से 13, 19 से 18। अब यहां पे देखिए 3 लेटर तक इसने क्या किया है, कम किया है, लेकिन 3 के बाद जब चौथे लेटर पे आएंगे तो 20 नंबर पे है और चौथा जो यहां पे है वो 21 पे है। मतलब चौथे लेटर से इसने क्या किया है, एक एक बढ़ाया है, 5 से 6 किया है, 1 से 2 किया है और 4 से 5 कर दिया है। अगर यहां पे भी देखें तो यहां पे भी सेम यही किया होगा। चलिए देखते हैं, पी 16 पे, एच 8 पे, आर 18 पे, ए 1 पे, एस 19 पे, 5 पे, 4 पे। ऐसे यहां पे देख लीजिए, 15 7 17 2 20 6 5। देखिए 16 से 15, 8 से 7, 18 से 17, 1 से 2, 19 से 20, 5 से 6 और 4 से 5। तो हमें भी क्या करना है, पहले इनकी नंबर एक लिख लेनी है। 4 15 21 2 12 5 19। पहले जो 3 लेटर हैं इनमें हमें क्या करना है, कम करना है एक। क्या करना है, एक कम करना है। 4 से 1 कम करेंगे 3 और 3 पे आएगा आपका सी। 15 से 1 कम करेंगे 14 और 14 पे आएगा आपका एन। अब यहां पे 21 है, 21 पे यू है, 21 से जब 1 कम करेंगे तो 20 और 20 पे आता है आपका टी। दो से एक बढ़ाएंगे अब, क्योंकि यहां पे चौथे लेटर पे आ गए, तो अब इसने चौथे लेटर पे क्या किया है, एक एक बढ़ाया है। दो से तीन, तीन पे आता है आपका सी। बारह से तेरह, तेरह पे आता है आपका एम। पांच से एक छह, और छह पे आता है आपका एफ। एस से एक बढ़ाएंगे, उन्नीस से एक बीस, और बीस पे आता है आपका टी। तो यहां पे हम कह सकते हैं कि डुअल्स को C N T C M F T लिखा जा सकता है। तो इस तरीके से यह क्वेश्चन आपका होगा। अब बात करते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन क्या कहता है? अगला क्वेश्चन कह रहा है, अगला जो क्वेश्चन है वो कह रहा है किसी खास कोड में सिस्टम को, किसी खास कोड में सिस्टम को ये लिखता है सिस्मेट। क्या कर रहा है? सिस्टम को ये लिख रहा है S Y S M E T, ये एस है। आगे ये क्या कह रहा है? और N E A R E R को ये लिख रहा है A E N R E R. तो उसी कोड भाषा में फ्रैक्शन को क्या लिखा जाएगा? तो यहां पे देखिए इसने क्या किया है, यहां पे S Y S T E M लिखा है। लेटर जब दूसरे शब्द में देखेंगे तो इसमें और इसमें दोनों में सेम है, S Y S M E T. तो यहां पे देखिए सेम है, लेकिन यहां पे क्या किया है, टी ई एम का एम ई टी कर दिया है। तो यहां पे जब देखेंगे तो इसमें इसने क्या किया है, इसको दो भागों में बांटा है, और जो तीसरे नंबर पे है वो पहले नंबर पे लिया है, दूसरे पे है वो दूसरे पे लिया है, और पहले पे जो है वो तीसरे नंबर पे लिया है। यहां पे जो दूसरा भाग है इस वर्ड का, उसमें भी इसने यही किया है, एम पहले, ई उसके बाद में और टी उसके बाद में। यही इसने यहां किया है, A E N R E R. तो यहां पे भी हमें क्या करना है, वही करना है। कैसे करेंगे? यहां पे देखिए छह लेटर थे, यहां पे लेटर हैं आठ, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ। तो इसको हम बांटेंगे चार चार लेटर्स में।
दो भागों में हो गया। अब इसको पहले भाग को उल्टा लिखिए, तो पहला भाग होगा सी ए, उसके बाद आर, उसके बाद एफ। अब ये वाला भाग लिख दीजिए, पहले आएगा आपका एन, उसके बाद ओ, उसके बाद आई और उसके बाद आएगा आपका टी। क्या आएगा? टी। तो यहां पे हम कह सकते हैं कि उसी कोड भाषा में फ्रैक्शन को C A R F N O I T लिखा जा सकता है। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है किसी कोड भाषा में, किसी कोड भाषा में फ्लावर को, फ्लावर को क्या लिख रहा है ये? G M P X F S लिखा जाता है। तो गार्डन को क्या लिखा जाएगा? ये कह रहा है गार्डन को क्या लिखा जाएगा। यहां पे पूछ रहा है ये कि गार्डन को हम क्या लिख सकते हैं। तो यहां पे देखिए फिर ये इसी टाइप का क्वेश्चन आ गया। क्या करें, पहले इस पे नंबरिंग डाल लें, छह बारह पंद्रह तेईस पांच अठारह, इस पे नंबरिंग डालिए, सात तेरह सोलह चौबीस छह पांच, एस है सॉरी ये तो एस है तो एस आता है आपका उन्नीस पे, ये क्या है, एस है। अब देखिए आप छह से सात किया है, बारह से तेरह किया है, पंद्रह से सोलह किया है, तेईस से चौबीस, पांच से छह, अठारह से उन्नीस। मतलब क्या किया है, सभी में एक एक प्लस करके लिखा है। तो वही हम करेंगे। यहां पे इस पे पहले नंबरिंग लिख लें, जी सात पे आता है, ए एक पे, आर अठारह पे, डी चार पे, ई पांच पे और एन चौदह पे। सात के बाद आठ और आठ पे आएगा आपका एच, ए के बाद बी, एक बढ़ा दो, आर के बाद क्या आएगा, आर के बाद आएगा एस, डी के बाद ई और ई के बाद एफ, एन के बाद ओ। तो उसी कोड भाषा में हम गार्डन को H B S E F O लिख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, उससे पहले मैं इसको मिटा लेता हूं।
चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखिए अगला क्वेश्चन कह रहा है कि यदि कूट भाषा में, क्वेश्चन कह रहा है यदि कूट भाषा में पार्ट को ओ जेड क्यू एस लिखा जाता है, ये फाइव नहीं है एस है, ये ध्यान रखना। पी ए आर टी को ओ जेड क्यू एस लिखा जाता है, तो टास्क को कैसे लिखा जाएगा, टास्क को कैसे लिखा जाएगा, करिए दोस्तों, फिर मैं करवाता हूं उसको। देखिए फिर वही क्वेश्चन है, इसमें क्या करना है आपको, पहले नंबरिंग लिख लेनी है। नंबरिंग लिखिए, इसकी जो नंबरिंग है पी सोलह नंबर पे आता है, ए एक नंबर पे, आर अठारह पे, टी बीस पे। यहां पे लिखें तो ये पंद्रह पे, ये छब्बीस पे, ये सत्रह पे और एस उन्नीस पे। अब देखना यह है कि इसने क्या किया है, पंद्रह से सोलह से पंद्रह किया, पंद्रह से सोलह नहीं किया है। अगर यहां से देखेंगे तो यहां से इसने पंद्रह से सोलह किया है। अगर आप इस शब्द से करोगे तो इसमें एक कम करना है और इससे करोगे तो इसमें एक प्लस करना है। तो एक से कम किया है तो इसने क्या किया है, 26 लिख दिया है। यहां पे इसने क्या किया है, 18 से 17 लिख दिया है। यहां पे इसने क्या किया है, 20 से 19 लिख दिया है। तो वही हम यहां करेंगे। कैसे, पहले इसकी नंबरिंग लिखिए। टी किस पे आता है, 20 पे। ए किस पे आता है, एक पे। एस किस पे आता है, 19 पे। और के किस पे आता है, 11 पे। कम करिए, 20 से एक कम करेंगे तो 19, और 19 पे आएगा आपका एस। ए एक पे आता है, इससे एक कम करेंगे तो 26, और 26 पे आएगा आपका जेड। यहां पे एस दे रखा है 19 नंबर, इससे एक कम करेंगे तो 18, और 18 पे आएगा आपका आर. यहां पे दे रखा है के, के आता है 11 पे, और 11 से जब हम एक कम करेंगे तो होगा 10, और 10 पे आएगा आपका जे। तो हम कह सकते हैं कि टास्क को एस जेड आर जे लिखा जा सकता है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन कह रहा है, अगला क्वेश्चन, यदि वर्क को कूट भाषा में, किसको, वर्क को कूट भाषा में ये लिख रहा है चार बारह नौ सोलह। तो बोमैन को कूट भाषा में कैसे लिखा जाएगा? किसको? बोमैन को। पहले तो इसे ही देखना है कि इसने वर्क को कैसे लिख दिया है चार बारह नौ सोलह। देखिए डब्ल्यू आता है आपका तेईस नंबर पे, लेकिन यहां पे ये दे रखा है चार नंबर। तो यहां पे अगर इसे देखें भाई, ये तेईस नंबर पे आता है, ये पंद्रह नंबर पे आता है, ये आता है आपका अठारह नंबर पे, और ये आता है आपका किस नंबर पे? ग्यारह नंबर पे। अब इसने क्या किया है, यहां पे चार लिख दिया है, यहां बारह, यहां नौ और यहां सोलह। अगर हम तेरह और चार, सॉरी तेईस और चार को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा ये? ये हो जाएगा आपका ट्वेंटी सेवन। इसका मतलब समझ में आ रहा है क्या हो रहा है? इसने विपरीत लिखा ये, लेकिन विपरीत वाले शब्द की जगह उसकी नंबरिंग लिख दी है। जैसे यहां पे W का विपरीत होता है D, और D का जो नंबर होता है वो होता है आपका चार। यहां पे O दे रखा है, O जो है O का विपरीत होता है L, और L का जो नंबर है वो होता है आपका बारह। यहां पे दे रखा है R, और R का विपरीत होता है I, तो यहां पे I की जो नंबरिंग है वो होती है नौ, तो वो लिख दिया इसने। यहां पे K है, K का विपरीत P और उसका नंबर होता है सोलह। तो यहां पे इसने लिखा है विपरीत लेटर की नंबरिंग, तो वही हमें यहां लिखना है। तो यहां कैसे लिखेंगे? W, W का विपरीत क्या होगा? D, और D की नंबरिंग क्या होगी? चार। L है, L की विपरीत क्या होगी? सॉरी यहां पे O है, O की विपरीत L और L की नंबरिंग क्या होगी? बारह। अब बात करें नेक्स्ट M, और M का विपरीत होता है N, और N की जो नंबरिंग है वो होती है आपकी चौदह। अब बात करें A, और A का जो विपरीत होता है वो होता है Z, और Z की नंबरिंग क्या होती है? ट्वेंटी सिक्स। ऐसे यहां पे N है, N का विपरीत M होता है और M की नंबरिंग होती है आपकी तेरह। तो हम कह सकते हैं कि बोमैन को चार बारह चौदह छब्बीस तेरह लिखा जा सकता है। तो इस टाइप के क्वेश्चन को देख के करना है। और अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है? अगला क्वेश्चन मैं यहीं लिख रहा हूं। नेक्स्ट जो है ये कह रहा है किसी कूट भाषा में, ब्यूटी का कूट, यहां पे किसी कूट भाषा में ब्यूटी का कूट लिखा है इसने, Y V Z F G B, beauty का कूट इसने ये लिख दिया है। अब कह रहा है कि C H A R M का कूट क्या होगा, तो हमें क्या करना है, देख लेना है कि इसने क्या किया है। तो यहां पे जब आप देखोगे कि इसने क्या किया है तो आपको मिलेगा कि बी का विपरीत क्या होता है, वाई, तो इसने बी का विपरीत लिख दिया है। ई का विपरीत क्या होता है, वी, विपरीत लिख दिया है। ए का विपरीत क्या होता है, जेड, ये भी इसने क्या किया है, विपरीत लिखा है। यू का विपरीत होता है एफ। तो मतलब हम यहीं से समझ सकते हैं इसने लिखा है विपरीत लेटर्स, जो यहां पे ये शब्द है यहां पे दूसरे शब्द में जब कन्वर्ट कर रहा है तो इनके जो विपरीत लेटर हैं वो इसने क्या किया है, लिख दिया है। अब हम भी यही करेंगे। सी का विपरीत क्या होगा, एक्स, एच का विपरीत क्या होगा, एस, ए का विपरीत क्या होगा, जेड, आर का विपरीत क्या होगा, आई, और एम का विपरीत क्या होगा, एन। तो हम कह सकते हैं C H A R M का कूट X S Z I N होगा। अब बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन कह रहा है आपसे कि यदि किसी कोड में, क्या कह रहा है, यदि किसी कोड में M I G H T को के जी ई एफ आर लिखा जाता है तो डायरी को क्या लिखा जाएगा। क्या करें इसमें, देखिए सबसे पहले हमें क्या करना है, नंबरिंग डाल लेनी है। ये आता है ट्वेंटी पे, इसमें भी नंबरिंग डालेंगे, आ रहा था आपका अठारह पे। अब देखिए इसने क्या किया है, सबसे पहले तेरह से ग्यारह कर दिया, मतलब दो कम कर दिए हैं इसने। नौ से सात किया, सात से पांच किया, आठ से छह किया और बीस से अठारह कर दिया है। तो हमें भी क्या करना है, दो कम करके लिखने हैं। करिए, दो जब यहाँ पे कम करोगे आप, ये आता आपका चार नंबर पे, ये नौ पे, ये एक पे और ये अठारह पे, ये आता आपका पच्चीस पे, राइट। अब क्या करें, चार से दो कम करेंगे तो दो, तो यहाँ पे क्या बचेगा, बी। ऐसे यहाँ पे जब कम करोगे तो यहाँ पे आएगा आपका जी और यहाँ पे आएगा आपका वाई, यहाँ पे आएगा आपका पी और यहाँ पे आएगा आपका डब्ल्यू। तो हम कह सकते हैं कि डायरी को B G Y P W लिख सकते हैं। लिखिए, ये आता है दो नंबर पे, ये आता है सात नंबर पे, ये आता है पच्चीस नंबर पे, ये आता है सोलह नंबर पे और ये आता है आपका तेईस नंबर पे, राइट। देख लीजिए कैसे, चार से दो, नौ से सात, एक से पच्चीस। इसमें कैसे कम करते हैं, इसमें आएगा पहले करिए आप एक है तो 26, उसके बाद 25, ऐसे यहाँ पे 17, 16, 25, 24 और 23, इस तरीके से कम किया यहाँ पे, ठीक है। अब बात करते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि यदि ए एन टी को कोडित किया जाता है 35 में, ए एन टी को कोडित करके क्या लिख रहा है, ये 35 लिख रहा है, तो कह रहा है कि टी ए एन को हम क्या लिख सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे इसने ये 35 कैसे लिख दिया है, देखते हैं। ए का नंबर देखिए क्या आता है, एक पे आता है। एन देखिए किस पे आता है, चौदह पे। टी देखिए किस पे आता है, बीस पे। तो यहाँ पे जब देखेंगे तो चौदह और एक पंद्रह, पंद्रह और बीस कितने हो जाते हैं आपके, पैंतीस। मतलब इसने क्या किया है, इनको प्लस कर दिया है। तो वही हम यहाँ करेंगे, इनकी नंबरिंग लेंगे और उसको प्लस करके यहाँ लिख देंगे। करिए, टी होगा बीस पे, ए होगा एक पे, उसके बाद एन होगा आपका चौदह पे। यहाँ पे देखिए ए एन टी है और यहाँ पे टी ए एन है, मतलब लेटर्स ही चेंज कर दिए हैं। तो इसको भी क्या लिखा जाएगा, थर्टी फाइव, इसको भी हम पैंतीस ही लिख देंगे। अब बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखिए अगला क्वेश्चन कह रहा है कि यदि मस्टर्ड को यदि मस्टर्ड को यहां पे टी ए आर डी है, मस्टर्ड को यह लिख रहा है तेरह इक्कीस उन्नीस बीस ग्यारह चौरासी। अब कह रहा है ये कि प्रोफ्यूज को क्या लिखा जाएगा, इसे यहां पे क्या लिखा जाएगा। देखिए यहां पे इसने क्या किया है, एम किस नंबर पे आता है, तेरह पे, तो इसने डायरेक्ट उसका नंबर लिख दिया है, एम आता है आपका तेरह पे। यू किस पे आता है, यू आता है आपका इक्कीस पे, इक्कीस लिख दिया। एस आता है आपका उन्नीस पे, उन्नीस लिख दिया डायरेक्ट। टी आता है आपका बीस पे, बीस लिख दिया डायरेक्ट। ए आता है आपका एक पे, एक लिख दिया। आर आता है आपका अठारह पे, अठारह लिख दिया। डी आता है चार पे, तो चार लिख दिया। मतलब यहां पे ये जो लेटर लिखे हैं उनके ही इसने क्या किया है, नंबरिंग लिख दी है। तो वही हमें करना है। पी किस पे आता है, पी आता है आपका सोलह पे। आर किस पे आता है, अठारह पे। ओ किस पे आता है आपका पंद्रह नंबर पे। एफ किस पे आता है, छह नंबर पे। यू किस पे आता है आपका, यू आता है ट्वेंटी वन पे। एस किस पे आता है आपका नाइनटीन, उन्नीस पे। ई किस पे आता है आपका पांच पे। तो हम कह सकते हैं कि इसको सोलह अठारह पंद्रह बासठ ग्यारह पचानवे हम लिख सकते हैं। अब बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, उससे पहले मैं इसे मिटा देता हूं। अब बात करते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की। देखिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। तो अगला क्वेश्चन है कि यदि A R M S one two three four के बराबर है, अगर यहां पे देखें ए पहले नंबर पे आता है, आर आपका अठारह पे आता है, लेकिन इसने दो लिखा है, तो इसमें हम कह सकते हैं कि ये जो लेटर्स हैं इसने इसको ये लिख दिया है। अब कह रहा ये तो एम ए आर एस किसके बराबर होगा, तो यहां पे देखिए लेटर दोनों में सेम है, केवल इसने क्या किया है, स्थान चेंज कर दिए हैं। तो ए आर एम एस को ये लिखा है, तो यहां पे एम ए आर एस को हम लिख सकते हैं भाई एम तीन नंबर पे है और तीन नंबर पे यहां इसने क्या किया है, तीन ही लिख दिया है। यहां पे ये पहले नंबर पे है तो इसे क्या लिखेंगे, तीन। एम को इसने क्या लिखा है, तीन।
<coughs> सॉरी, ए को क्या लिखा है इसने? एक। ए को लिखा है इसने एक, तो यहाँ पे इसे लिखेंगे हम एक। आर को इसने क्या लिखा है? आर को इसने लिखा है दो, दो लिख देंगे। एस को इसने लिखा है चार, तो यहाँ पे इसको चार लिख देंगे। तो हम कह सकते हैं यहाँ पे कि एम ए आर एस को थ्री वन टू फोर हम लिख सकते हैं। अब बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो आपका शब्द समूह से है। ये कह रहा है कि गरम, ये कह रहा है किसी कूट भाषा में, किसी कूट भाषा में वन टू थ्री का अर्थ जो है वो है गरम फिल्टर्ड कॉफी। क्या है? गरम फिल्टर्ड कॉफी है। फिर कह रहा है कि थ्री फाइव सिक्स का जो अर्थ है वो है बहुत गरम दिन। नेक्स्ट ये कह रहा है पांच आठ नौ, इसका अर्थ है दिन और रात, दिन और रात। तो अब कह रहा है ये कि बहुत के लिए कौन सा अंक है, किसके लिए? बहुत के लिए, बहुत के लिए पूछ रहा है ये। तो इस तरीके के क्वेश्चंस में आपको करना क्या होता है, ये जो आपकी नंबरिंग दी हुई है इसको क्या करेंगे, यहाँ से मिटा के इसी के ऊपर लिख लीजिए। इसको क्या करें, थ्री फाइव सिक्स लिख लें। इसको क्या करें, फाइव एट और नाइन लिख लें। यहाँ से इसको मिटा देते हैं। अब देखिए इनमें हमें क्या करना होता है, कॉमन देखना होता है और कॉमन को हम क्या करेंगे, सेलेक्ट कर लेंगे, एक शेप में ले लेंगे। तो यहाँ पे देखिए क्या है सबसे कॉमन, यहाँ पे भी गर्म है और यहाँ पे भी गर्म है। जब यहाँ पे गर्म है तो यहाँ पे अब नंबरिंग देखनी है, यहाँ पे भी थ्री है और यहाँ पे भी थ्री है। तो क्या करें, गर्म और थ्री को एक शेप में ले लें। जैसे मैंने इसको इस वाली शेप में ले लिया, इस तरीके से, ठीक है। अब बात करें कि इसमें और इसमें जो कॉमन था वो तो सेलेक्ट कर लिया है हमने। अब इसमें और इसमें देखें क्या कॉमन है। इसमें और इसमें जब देखेंगे तो यहां भी फाइव है, यहां भी फाइव है और यहां भी बहुत है, लेकिन यहां बहुत नहीं है। यहां दिन है और यहां भी दिन है, तो इसमें क्या है, दिन कॉमन है और फाइव फाइव कॉमन है। तो यहां पे इसको क्या कर रहा हूं मैं, दिन को इस वाली शेप में ले रहा हूं, दिन और फाइव को, ठीक है। पूछ किसके लिए रहा है ये, बहुत के लिए। तो बहुत किसमें दे रखा है, दूसरे वाले आपके जो वाक्य हैं इसमें इसने बहुत दे रखा है। दो इसमें से पहले ही सेलेक्ट हो चुके हैं। अब बचा क्या है, यहां पे छह बचा है और यहां पे बचा है आपका बहुत। तो हम कह सकते हैं कि बहुत के लिए जो अंक है वो होगा आपका छह। तो इस तरीके के क्वेश्चंस को हम ऐसे करेंगे पहचान देके। अब बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, एक और क्वेश्चन ले रहा हूं मैं इसी तरीके का। देखिए इसी तरीके का एक और क्वेश्चन है। यह कह रहा है कि किसी निश्चित कोड भाषा में, किसी निश्चित कोड भाषा में कम अगेन को, किसको, कम अगेन को यह लिखता है H O N A, H O N A लिखता है ये, ठीक है। अब कह रहा है कि कम ओवर हेयर को, किसको, कम, कम ओवर हेयर को ये लिखता है P A N A T A. उसके बाद ये कह रहा है कि over and above, over and above को ये लिख रहा है के I T T A और जे ए, ये लिख देता है। तो उसी कूट भाषा में हेयर को क्या लिखा जाएगा, किसको, हेयर को क्या लिखा जाएगा, ये हमें बताना होता है। देखिए तो इसको भी हम कैसे करेंगे, इसी की तरह कॉमन देखते हैं। सबसे पहले दोनों में कॉमन क्या दिख रहा है, दोनों में कॉमन हमें दिख रहा है कम। इन दोनों में क्या दिख रहा है नीचे वाले शब्द में, जो इसमें भी एन ए है, इसमें भी एन ए है, तो क्या करेंगे, शेप दे देते हैं। इसमें एन ए को ट्रायंगल दिया है तो कम को भी क्या करेंगे हम, ट्रायंगल दे देंगे इस तरीके से।
ठीक है, अब बात करें इसकी और इसकी, तो इन दोनों में कोई भी कॉमन नहीं है। इसकी और इसकी जब बात करें तो दोनों में कॉमन क्या है? दोनों में कॉमन है आपका ओवर, इसमें भी ओवर है और इसमें भी ओवर है, तो इसको भी क्या करेंगे हम, शेप दे देंगे। इसमें भी टी है, इसमें भी टी है, इस तरीके से। अब ये पूछ किसके लिए रहा है? पूछ रहा है कि हेयर को क्या लिखा जाएगा। इनमें से दो पहले ही चुने जा चुके हैं, बचा क्या है? हेयर। और हेयर के लिए शब्द क्या बचा है? पीए। तो हम कह सकते हैं कि यहां पे हम हेयर को पीए लिख सकते हैं। क्या लिख सकते हैं? हेयर को पीए हम लिख सकते हैं। तो इस तरीके के जो शब्द समूह से कोडिंग होती है उन क्वेश्चंस को ऐसे करते हैं। अब बात करते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन से पहले मैं क्या कर रहा हूं, इसको मिटा लेता हूं। देखिए, अब बात करते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, चलिए देखिए। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि यदि किसी कूट भाषा में मोहन को, मोहन को यह लिख रहा है five six two four nine, अब कह रहा है उमेश को, किसको? उमेश को यह लिख रहा है three five seven eight two. तो पूछ ये रहा है कि हनुमान को क्या लिखा जाएगा, हनुमान को क्या लिखा जाएगा, कैसे? हनुमान को, सॉरी यहां पे देखिए इसको मैं सही कर देता हूं, हनुमान को क्या लिखा जाएगा। तो यहां पे जब देखेंगे तो इसने लेटर्स लिए हैं और लेटर्स को इसने डायरेक्ट नंबरिंग दे दी है। जैसे एम को फाइव दिया है, ओ को सिक्स दिया है, एच को टू दिया है, ए को फोर दिया है, एन को नाइन दिया है। तो वही पहले एच है, तो एच को इसने क्या लिखा है? टू लिखा है एच को, तो यहां पे एच को टू लिख देंगे हम। अब बात करें ए की, तो ए को इसने क्या लिखा है? ए को इसने लिखा है फोर। एन को इसने क्या लिखा है? एन को इसने लिखा है नाइन। यू को इसने क्या लिखा है? यू को इसने लिखा है थ्री।
एम को इसने क्या लिखा है? एम को इसने लिखा है फाइव। अब बात करें ए, तो ए की हम पहले ही लिख चुके हैं। ए को इसने क्या लिखा है? ए को लिखा है इसने फोर। बचा एक एन, तो एन को इसने क्या लिखा है? एन को इसने लिखा है नौ। तो हम कह सकते हैं कि उसी कोड भाषा में हनुमान को two four nine three five four nine लिख सकते हैं। अब बात करें हम नेक्स्ट क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? तो अगला क्वेश्चन देखिए आप, अगला क्वेश्चन यही लिख लेते हैं इस जगह पे। यह कह रहा है कि यदि कोड भाषा में गॉन को जी ओ एन ई, गॉन को लिखता है ये N O E double G, उसके बाद कह रहा है L O A D, load को A O D L L लिखा जाता है, तो शॉर्ट को क्या लिखा जाएगा? शॉर्ट को क्या लिखा जाएगा? देखिए इसने क्या किया है, यहां पे जब देखेंगे कि इसने क्या किया है, देखिए यहां पे बीच वाले जो दो लेटर हैं ओ एन है, ये वाले ओ एन है, इसने लिख दिए ये एन ओ, उसके बाद ई जी है, इसने लिख दिया है ई जी, ठीक है, मतलब यहां से यहां लिखा है और यहां से यहां लिखा है, ऐसे करके, ठीक है, ये वाला पीछे ले लिया है। ऐसे यहां पे किया है, ओ ए है तो ए ओ लिख दिया है इसने, एल डी है तो इसने डी एल लिखा है, राइट। अब यहां पे इतना तो कंप्लीटली है, पूरा बना है वर्ड, बाकी इसने जी जो लास्ट में आया है वही एक और बढ़ा के लिख दिया है। यहां पे लास्ट में एल आया है तो एक और एल बढ़ा के लिख दिया है। तो ऐसे ही यहां पे हम करेंगे, जो लास्ट में आएगा उसी को एक बढ़ा के लिख देंगे। तो क्या करें, ओ आर है तो इसे लिखेंगे हम आर ओ, टी एस है तो इसे लिखेंगे हम टी एस। अब लास्ट में क्या आ रहा है, एस, तो एक और एस हम बढ़ा देंगे। तो हम कह सकते हैं कि शॉर्ट को R O T double S लिखा जा सकता है। अब बात करें हम नेक्स्ट क्वेश्चन की। दोस्तों कोडिंग-डिकोडिंग का ये सबसे सरल क्वेश्चन होता है। अगर ये आपके एग्जाम में आ जाता है और आप इसे गलत कराते हो तो ये समझ लीजिए कि कोडिंग-डिकोडिंग आपके लिए बेकार है, आपको पढ़ना छोड़ देना चाहिए। तो ये क्वेश्चन सबसे सरल है। देखिए क्या कह रहा है ये कि यदि आंख को हाथ कहा जाए, क्वेश्चन क्या कह रहा है कि यदि आंख को, आंख को क्या कह रहा है ये? हाथ कहा जाए। उसके बाद ये कह रहा है हाथ को मुंह कहा जाए, हाथ को मुंह कहा जाए। उसके बाद कह रहा है कि मुंह को कान कहा जाए, मुंह को कान कहा जाए और कान को नाक कहा जाए, कान को नाक कहा जाए तथा नाक को जीभ कहा जाए। कह रहा है कि नाक को जीभ कहा जाए। अब कह रहा है कि निम्न में से किसके द्वारा मनुष्य सुनता है? मनुष्य किसके द्वारा सुनता है? मनुष्य सुनता है आपका कान के द्वारा। लेकिन यहां पे उत्तर कान आपका नहीं होगा, यहां पे उत्तर वो होगा जो ये कह रहा है कान को। इसने कान को क्या कहा है? इसने कान को कहा है नाक, कान को नाक कहा जाए। तो यहां पे मनुष्य सुनेगा आपका नाक से, तो यहां पे जो उत्तर होगा वो होगा आपका नाक। तो ये जो क्वेश्चन है ये कोडिंग-डिकोडिंग का सबसे सरल क्वेश्चन होता है। दोस्तों आज हमने कोडिंग-डिकोडिंग के कुछ क्वेश्चंस किए, उम्मीद करता हूं वीडियो आपके समझ में आई होगी। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।